जहिन दोस्तो आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूटुब चैनल सिभा ओनलाइन प्लाशेश में दोस्तो आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं इंडिन आर्मी में निकली एक और भरती के बारे में दोस्तो लोगडाउन के बाद में इंडिन आर्मी में बहुत बड़ी संख्या में भरती निकल रहीए और सबसे अच्छी बात ये है कि इन भर्तियों में जो बैकंचीников성 बहुती जव्यादा संख्या में बैकंची आ रही है इसका कारण मैं आप सभी को बता देता हूँ वैसे आप सभी को भी शायत पता होगा कि दोस्तो, आप सभी को पता है कि 2020 में आरमी की एक भी भरती clean नहीं हुई है तो दोस्तो, जहां पर आरमी में एक से दो, तीन, चार भरती ऊोथी थी एक एक यारो के अंडर को लाइक करें कमेंट करें और अपने दोस्तों के साथ में सेयर करें और हाँ दोस्तों अगर आपको चैनल पे नए है चैनल को सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वैल आइकन को जरूर प्रेस कर लेना जिससे आने बली वीडि करें देने बाला हुं। लेकर उससे पहले आपको ट्रेट intr both अजरत देता हूं कि अ लेकिन दोस्तों वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक जरू करने हैं तो सबसे पहले ले ले लेते हैं सुलिद जनरल डियूटी इसके लिए आपकी जो एज लिमिट है दोस्तों वो आपकी साड़े सत्रा से 21 साल होगी और उसके बाद में आपकी जो डेट वबर्थ है दोस्तों तो आपकी जो डेट वबर्थ एक अक्टूबर 1999 से एक अपरेल 2003 के बीच में होनी चाहिए हाइट आपकी 168 सेंटीमिटर यानि की 168 सेंटीमिटर बेट 50 केजी और चेश्ट आपका 77 सेंटीमिटर होना अनवारी है ठीक है उसके बाद में दोस्तों आपको जो एजुकेशन QR होगा उसके लिए आपको 10th पास होना चाहिए आपके 40% मार्च होना चाहिए 10th में और किसी भी सब्जेक्ट में आपके 33% मार्च से कम नहीं होना चाहिए ठीक है अभी आपके मन में एक डाउट आया होगा कि आपने मेरे चैनल पर पिछली कई वीडियोज में देखा होगा जिसमें मैंने आपके लिए बताया है कि इंडिन आर्मी में अभी बेट के लिए एज और हाइट से कैलकुलेट करके आपका बेट निकाला जाएगा तो दोस्तों वो ऐसा है कि अभी तक वो केबल ट्रैल के लिए चल रहा है, कुछ यद और पुल्ड जाया चुका है है, जिन यर्श में लैटर जा चुका है वो केबल ट्रैल के लिए है ठीक है मतलब इसका ऐसा नहीं है कि नहीं होगा यह हो चुका है लेकिन अभी कुछ ARO में किया गया है पूरी इंडिया में यह नहीं हो पाई अगर यह successful रहा ट्राइल तो पूरी इंडिया में age height के साथ में आपका बेट जो भी होगा वो तैक कर दिया जाएगा ठीक है height यहाँ पर GDC 1 cm कम लिये जा रहा है मतलब 167 cm बेट आपका 50 kg और chest आपका 76 cm प्लस 5 cm expansion दोस्तों एक बात में आपके लिए बता देना चाहता हूँ कि इंडियन आर्मी में सबसे कम chest लिया जाता है ठीक है मां कि आप चाहें इस्टेट के पुलिस या फिर किसी भी अर्थ सेनेबल में जाएंगे तो यहाँ पर जो आपका chest लिया जाता है तो असी और 85 लिया जाता है ठीक है लेकिन यहाँ पर दोस्तों 76-77 cm ही लिया जाता है तो आर्मी में आपके लिए जितना आसान है भरती होना उतना आसान आपके लिए किसी भी फोर्च में भरती होना नहीं है ठीक है उसके बाद में दोस्तों अगर आप इस भरती में अपलाई करना चाहते हैं तो आपके लिए intermediate पास होना चाहाँ है उसके बाद में आपके पास में 4 subject अनवारी होना चाहाँ है वो 4 subject कौन-कौन से हम आपको बता देता हूं आपके पास में physics, chemistry, math और English चरूर होनी चाहिए ठीक है आपके 12 में overall 50% marks होना चाहिए और किसी भी subject में आपके 40% marks से कम नहीं होना चाहिए ठीक तो चलिए दोस्ते उसके बाद में हम बात कर लेते हैं यहाँ पर soldier nursing assistant ठीक है तो nursing assistant के भरती के लिए दोस्तों आपकी age limit है वो same as technical है सबको same है यहाँ तक ठीक है के बले यहाँ पर दोस्तों आपकी जो education qr है वो change होता है जैसे बहाँ पर दोस्तों मांग रहे थे आपसे physics chemistry म biology plus English मांगे percentage आपकी same है 50% आपकी overall होने चाहिए और 40% marks से कम किसी भी subject में नहीं होना चाहिए उसके बाद में हम बात कर लेते हैं soldier, clerk और store की परकी तो इसके लिए आपकी age limit 16-17 से 30 साल और आपकी जो यहांपर height है इसमें बहुत बड़ी आपको relaxation दिये जा रहा है दोस्तों आपकी जो height है यहांपर 162 cm only ली जा रही है अगर आपके height 162 cm है तो आप इस भरती में apply कर सकते हैं आपकी chest और weight आपका सेम है 50 kg weight और 77 cm आपका chest लेकिन यहांपर दोस्तों थोड़ा सा education qualification में थोड़ा से यहांप बदलाव है आपको intermediate pass होना चाहिए किसी भी इस्ट्री में art, commerce, science लेकिन उसके बाद में एक सर्थ है कि आपके पास में 60% marks होना चाहिए और किसी भी single subject में आपके 50% marks से कम नहीं होना चाहिए और आपके पास में इंटर में math और English होनी चाहिए ठीक है उसके बाद में दोस्तों हम बात कर लेते हैं soldier tradesman की तो soldier tradesman की भरती के लिए दोस्तों यहां पर 10th pass और 8 pass मैंने कलक्ती एक वीडियो अपलोड की दी जिसमें मैंने आपके लिए बताया था कि soldier tradesman 10th और 8th pass में क्या अंतर है क्योंकि मेरे पास में काफी सर दोस्तों कमेंट्स परकी ही भरती होती है और बांके जो trades बचती है वो 10th pass के लिए जाता है जैसे कि बारबर वासर मैं कुप्स हो गया आपके ठीक है तो इन दोनों की दोस्तों जो age limit होती है वो सेम है साड़े सत्रा से तेस साल डेटो बर्थ आपकी 1 October 1997 से 1 April 2003 के बीच में होना चाहेंगे height और class 10th simple pass होना चाहेंगे और आपके 33% marks होना चाहेंगे उसके बाद में यह जो 8th pass है यहाँ पर आपके लिए दोस्तों के बाल class 8th pass होना चाहेंगे यहाँ पर देख सकते हैं आप लिखा हुआ भी है कि 8th pass के लिए only housekeeper and matchkeeper की भरती है ठीक है तो यह अंतर होता है soldier treatment की 8th pass की भरती में ठीक है तो दोस्तों यह तो हो गया आपकी post के बारे में अभी मैं आपके लिए बता देता हूं कि यह जो भरती है वो किस ero के लिए तो दोस्तों यह जो भरती है वो ero जामनगर की तरफ से निकाली गई है आप यह pdf को भी मेरे telegram channel सिभा online classes जिसका मैं 18 जनवरी 2021 के बीच में आप online registration कर सकते हैं website यह है joinindianarmy.nic.in उसके बाद में दोस्तों यह जो भरती होनी है वो आपकी 1 February 2021 से 15 February 2021 के बीच में आपकी यह भरती होनी है ठीक है उसके बाद में दोस्तों हम आपके लिए कुछ चेस्ट के बारे में भी बता देती हैं यहाँ पर सॉरी आपके फिजिकल के बारे में तो आपके लिए सभी को पता है कि इंडियन आर्म में भरती होनी के लिए आपको 1.6 km running और beam यानि कि pull ups और 9 feetage और zigzag balance करना होता है ठीक है group 1 में अगर आप आते हैं जिसके लिए timing होती है आपकी 5 minute 30 second तो आपके लिए 60 marks दिये जाते हैं और अगर आप group second में आते हैं जिसके timing 5 minute 31 second से 5 minute 45 second तक होती है उसके लिए आपको 48 marks दिये जाते हैं ठीक है अगर आप pull ups लगाते हैं दोस्तों 10 तो आपके लिए 40 marks 9 में 33, 8 में तो 27, 7 में 21 और अगर आप 6 pull-ups लगाते हैं तो आप 16 marks आपको मिलते हैं मां के दोस्तो 9 feet ditch और जिग-जग balance जो है वो आपके लिए only qualify करना होता है इसके लिए आपको कोई भी marks नहीं दिया जाता है ठीक है तो कहने का मतलब यह है कि अगर दोस्तों आप 6 pull-ups भी लगाते हैं तो अभी आप आर्मी में भरती हो सकते हैं तो दोस्तों सुनेरा मौका है आपके लिए आर्मी में भरती होने का तो अगर आपने अभी तक form apply नहीं किया है क्योंकि 10 December से दोस्तों यह form start हो चुके हैं और आज है 11 December तो जल्दी से जल्दी जाके अपने form apply कर दीजिए और अगर कोई भी doubt हो तो आप मुसे पूँछ सकते हैं ठीक है कमेंट करके आप मुसे वीडियो के माधिम से कोई भी doubt अगर आपका है तो आप पूँछ सकते हैं ठीक है कौन-कौन से documents लेके जाना अगर आपको पूछना है तो मुसे पूछ सकते हैं बांकि यह जो PDF है यहाँ पर लिखा हुआ भी है ठीक है इस PDF को आप टेलेग्र